Good evening all of you. आज की हमारी क्लास का टॉपिक है पत्र और पत्रिकाएं। कोई भी आपका एग्जाम हो, टीचिंग का कोई एग्जाम हो, non teaching exam, all one day exam, कोई भी एग्जाम हो, आपका पत्र पत्रिका का एक क्वेश्चन आपका हर एग्जाम में देखने को मिलता है। तो आज करेंगे हम भारतेंदु युग की पत्र मुख्य पत्रिकाएं कि भारतेंदु युग में कौन कौन सी, वैसे तो बहुत सारी है लेकिन आपको इम्पोर्टेंट जो हमेशा एग्जाम में पूछी जाती है ये वाली पत्र पत्रिका आज आपको कराएंगे। पत्रिका, उनके संपादक, प्रकाशन स्थान कहाँ से प्रकाशित हुई है और वर्ष किस वर्ष में प्रकाशित हुई है। उदत मार्तंड, ये जुगल पंडित जुग, जुगल किशोर जी ने इसके संपादक है। उदत ये हमारा पहला समाचार पत्र है भारतेंदु युग का। ये एक साप्ताहिक साप्ताहिक सप्ताह में एक बार प्रकाशित होता है। ये कहाँ से हुआ है? कोलकाता से। किस वर्ष में हुआ है? 1826 में। बग्नदूत राजा राम मोहन राय, ये ये भी साप्ताहिक है, ये कल, ये भी कलकत्ता से प्रकाशित हुआ है। ये अठारह सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ है। तो बगनदूत, ये ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा, बगनदूत किस वर्ष में प्रकाशित हुआ? तो अठारह सौ उनतीस। किस कि, कौन बगनदूत के संपादक थे? तो कौन थे? राजा राम मोहन राय। प्रजा मित्र, ये भी एक साप्ताहिक प्रकाशन, साप्ताहिक हर सप्ताह आता था, ये भी कलकत्ता से प्रकाशित हुआ है। ये 1834 में प्रकाशित हुआ है। राजा शिव प्रसाद सिंह बनारस अखबार, तो ये अखबार का नाम है बनारस अखबार, राजा शिव प्रसाद सिंह ने किया है। ये बनारस अखबार इन्होंने प्रकाशित किया है, ये बनारस से प्रकाशित हुआ है। ये हुआ है 1845 में। तो ऐसे पूछ लेगा राजा शिव प्रसाद सिंह ने कौन सा अखबार का नाम दे देगा, कौन सा अखबार प्रकाशित किया है, तो कौन सा किया है? बनारस अखबार। मार्तंडे मोहम्मद नसरुद्दीन जी ने कौन सा किया है? ये भी साप्ताहिक है, ये भी कलकत्ता से है, ये 1846 में प्रकाशित हुआ है। सुधाकर बा, बाबू तेरा मोहन मित्र, ये सुधाकर जी ने किया है, पत्रिका है इनकी बाबू मोहन तारा मोहन मित्र, ये भी साप्ताहिक है, ये काशी से प्रकाशित हुआ है 1850 में। ये साम्य दंड मार्तंडे, ये पंडित जुगल किशोर जी ने किया है, ये पत्रिका है, ये पंडित जुगल किशोर जी ने किया है, ये भी साप्ताहिक है, ये भी कलकत्ता से प्रकाशित हुई है तो 1850 में। तो आपने देखा होगा कितनी सारी सारी इस वाले इसमें सारी कलकत्ता से हुई है, ये बनारस से हुई है, बनारस अखबार राजा शिव प्रसाद सिंह ने, और काशी से हुई है सुधाकर जी ने किया है बाबू तेरा मोहन मित्र 1850 में। बाकी सारी कहाँ से हुई है? कलकत्ता से। बुद्धि प्रकाश मुंशी सदा सुखलाल, ये साप्ताहिक है, सप्ताह में एक बार आती है, ये आगरा से प्रकाशित हुई है, ये अठारह सौ बावन में प्रकाशित हुई है। प्रजा हितैषी राजा लक्ष्मण सिंह, तो कौन सी पत्रिका है जो राजा लक्ष्मण सिंह ने की है? प्रजा हितैषी। किस सन में की है प्रकाशित? 1855 में। कहां से प्रकाशित हुई है? स्थान आगरा से। कवि वचन सुधा भारतेंदु हरिश्चंद्र, ये मासिक, ये महीने में एक बार आती थी। ये कहाँ से प्रकाशित हुई है आपकी? ये काशी से प्रकाशित हुई है 1868 में। बिहार बंधु पंडित केशव राम भट्ट जी ने की है। केशव राम भट्ट जी ने कौन सी पत्रिका किया है? बिहार बिंदु। ये कहाँ से प्रकाशित हुई है? बिहार प्रांत से प्रकाशित हुई है। ये 1871 में प्रकाशित हुई है। हरिश्चंद्र मैगजीन, हरिश्चंद्र मैगजीन किसने, संपादक कौन थे? भारतेंदु हरिश्चंद्र। कहाँ ये महीने में कितनी बार, एक बार प्रकाशित होती थी। कहाँ से प्रकाशित हुई है ये? बनारस से प्रकाशित हुई है, 1873 में प्रकाशित हुई है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा, हरिश्चंद्र जो मैगजीन है ये किसके संपादक कौन थे? तो कौन थे? भारतेंदु हरिश्चंद्र। ये किस वर्ष में प्रकाशित हुई है? तो ये 1873 में प्रकाशित हुई है। महीने में कितनी बार आती है? ये एक बार आती है। बाल बोधनी, ये भारतेंदु, ये भी भारतेंदु जी ने की है, ये भी मानसिक है, ये भी बनारस से। तो भारतेंदु जी ने दो किए हैं यहाँ पे, भारतेंदु मैगजीन, भारतेंदु बाल बोधनी, ये दोनों भारतेंदु जी की हो गई। ये दोनों मान, मानसिक है और दोनों बनारस से हुई है। एक तिहत्तर में हुई है, एक चौहत्तर में हुई है, 1874। सादर्श लाल श्रीनिवास दास साप्ताहिक, ये दिल्ली से प्रकाशित हुई है, 1874 में प्रकाशित हुई है। काशी पत्रिका बलदेव प्रसाद जी ने की है। काशी पत्रिका का संपादक, ये साप्ताहिक है, ये सप्ताह में एक बार प्रकाशित होती है थी, ये दिल्ली से प्रकाशित हुई है। भारत बंधु तोताराम जी ने की है, साप्ताहिक अलीगढ़ से प्रकाशित होती है। इसका प्रकाशक स्थान का है अलीगढ़। भारत मित्र छोटू लाल मिश्र और दुर्गा प्रसाद मिश्र, ये जो भारत मिश्र पत्रिका है ये किस किसने की है? छोटू लाल मिश्र जी ने और दुर्गा प्रसाद मिश्र। ये साप्ताहिक है, ये कलकत्ता से प्रकाशित हुई है, 1877 में प्रकाशित हुई थी। हिंदी प्रदीप बाल किशन भट्ट, ये मासिक पत्रिका है, ये प्रयाग से प्रकाशित हुई थी 1877 में। आनंद का कंदामनी बद्री नारायण चौधरी, तो ये मानसिक है, ये कहाँ से हुई है? बद्री नारायण चौधरी जी ने आदन आनंद कंदामनी जो है ये कहाँ से हुई है? मिर्जापुर से 1871 में। ब्राह्मण प्रताप नारायण मिश्र ने किया है पत्रिका, ये हमारी है ब्राह्मण, ये किसने किया है? प्रताप नारायण मिश्र ने। ये मासिक है, ये कानपुर से हुई है 1873 में। भारतेंदु भारतेंदु पंडित राधा चरण गोस्वामी ने, ये वृंदावन से प्रकाशित हुई है। तो वृंदावन से अभी तक हमने जितनी सारी पढ़ी है तो उनमें से एक आई है ओनली। वृंदावन से कौन सी प्रकाशित हुई है? भारतेंदु पंडित राधा चरण गोस्वामी जी ने जो वृंदावन से प्रकाशित की है 1884 में। भारत जीवन राम किशन वर्मा, ये साप्ताहिक है 1884।
देवनगरी प्रचारक ये मेरठ से प्रकाशित हुई है। तो मेरठ से कौन सी हुई है? देवनागरी प्रचारक। प्रयाग समाचार देवकी नंदन त्रिपाठी ये लखनऊ से प्रकाशित हुई है। भारत हिंदुस्तान राजा रामपाल सिंह ये दैनिक, दैनिक का मतलब ये डेली आती है रोज, जैसे समाचार पत्र आते हैं ये भी हिंदुस्तान जो है ये राजा राम मोहन रामपाल जी सिंह जी ने किया है इसका संपादक, ये डेली रोज आता है, ये इंग्लैंड में हुआ है इनका संपादक। ये थे हमारे भारतेंदु हरिश्चंद्र की कुछ युग की, भारतेंदु काल की कुछ महत्वपूर्ण पत्र पत्रिकाएं जो आपके एग्जाम में पूछ ली जाती है। ये हमारा Hindi by Arun Sir एक टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आप जाइए, यहाँ पे आपको क्वेश्चन का क्विज वगैरह कराया जाता है, हिंदी की पीडीएफ मिलती है। ये Selection दरबार यूट्यूब चैनल है, यहाँ पे आप जाइए, यहाँ पे आपको डेली सीडीपी की जो क्लास होती है उसकी पीडीएफ शेयर की जाती है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।